ताजमहल के 300 मीटर की परिधि में होने वाले अवैध निर्माण का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। ऐसा मामला ताजमहल की पूर्वी गेट पर देखने को मिला, जहां चोरी छुपे अवैध निर्माण करा दिया गया और एएसआई अधिकारियों को इसकी भनक तक नहीं लगी। ताजमहल पर सुप्रीम कोर्ट की रोक के बाद भी अवैध निर्माणों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताजमहल के आसपास प्रतिबंध के बावजूद लगातार अवैध निर्माण हो रहे हैं, जिसको लेकर जिम्मेदार अधिकारियों का कोई ध्यान नहीं है। पुरातत्व विभाग के रिकॉर्ड के अनुसार साल 2015 से 2022 तक ताजमहल के 300 मीटर के दायरे में कुल 248 अवैध निर्माण हुए हैं। यह वो चिन्हित अवैध निर्माण हैं जिन पर विभाग ने मुकदमा दर्ज कराया है। इसके अलावा बड़ी संख्या में निर्माण गुपचुप तरीके से हो गए हैं। विभाग की लापरवाही के चलते अवैध निर्माण पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। आलम यह है कि 11 जनवरी 2018 को ताजमहल के सहायक अधीक्षक द्वारा पूर्वी गेट के पास निरंजन लाल के खिलाफ की गई शिकायत पर मुकदमा दर्ज होने के बाद 29 अक्टूबर 2022 को आगरा विकास प्राधिकरण ने अनुमति के दस्तावेज दिखाने का नोटिस दिया है। अवैध निर्माण अभी भी वैसा ही है। ताजमहल और उसके आसपास 500 मीटर का दायरा सुप्रीम कोर्ट और एनजीटी की निगरानी में रहता है। यहाँ बिना अनुमति दीवार में कीले ठोकने पर भी पाबंदी है। नया निर्माण नहीं कराया जा सकता है और टूट फूट होने पर सुप्रीम कोर्ट की अनुमति से ही मरम्मत का काम कराया जा सकता है। इसी कारण थाना ताजगंज में प्रभारी का कार्यालय भी टीन शेड लगाकर बना है। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।